नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, मैं हूं आदेशपुरी। UPSC सिविल सेवा के माध्यम से देश में प्रशासनिक सेवा, पुलिस सेवा, विदेश सेवा और अन्य केंद्रीय सेवाओं के लिए चयन किया जाता है और जो भी कैंडिडेट हैं उनका सपना होता है कि वो देश के प्रतिष्ठित सिविल सेवा में शामिल हों। लेकिन 2020 में ऐसी परिस्थितियां बनी जिसके कारण जो अंतिम प्रयास करने वाले कैंडिडेट हैं वो परीक्षा में या तो शामिल नहीं हो पाए या शामिल हुए तो अपनी क्षमता का प्रदर्शन नहीं कर पाए, जिसके कारण वो पिछले साल सुप्रीम कोर्ट भी गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार और UPSC को कहा कि विचार करें आप इन्हें कि एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट दिया जाए, क्योंकि 2020 की जो परिस्थितियाँ थी वो अन्य सालों से हटके थी, मीन्स ज़्यादा गंभीर थी, विकट परिस्थिति थी। लेकिन आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश पर केंद्र सरकार और UPSC ने ये कहा कि अगर ऐसा किया जाता है तो ये कभी ना शुरू होने, खत्म होने वाला एक चक्र शुरू हो जाएगा और हर एक साल अभ्यर्थी जो हैं कुछ ना कुछ अपनी डिमांड लेकर सुप्रीम कोर्ट जाया करेंगे और अटेम्प्ट में छूट देना पड़ेगा। लिहाजा ये उनकी याचिका जो है खारिज हो गई। लेकिन इस साल फिर नए सिरे से दो याचिका दायर की गई है और दो वर्गों के कैंडिडेट ने ये याचिका दायर की है। पहले वो कैंडिडेट हैं जो कि 4 अक्टूबर 2020 को होने वाली परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए। इन्होंने अपना तर्क रखा है कि पिछले साल लॉकडाउन की स्थिति थी, या तो वो खुद या उनके परिवार वाले कोरोना से संक्रमित थे, गाइडलाइन था, बहुत सारा प्रोटोकॉल था, जिसके कारण वो परीक्षा में अंतिम रूप से नहीं शामिल हो पाए और उनका अंतिम अटेम्प्ट भी था। ऐसे में जो विकट परिस्थिति बनी थी उसके हिसाब से उन्हें एक मौका दिया जाए। बता दें कि ये याचिका जो है जस्टिस ए एम खानविलकर के अध्यक्षता में, जो जज हैं उनके उनको उनके अध्यक्षता में दी गई है और इन्होंने इसे 8 जुलाई के लिए सूचीबद्ध करने का आ, कहा भी है इसको। तो ये जो है लिस्टेड हो गई है। ये जो दलील है जो छात्रों की जो जो कि परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए थे, जो 4 अक्टूबर 2020 को सिविल सेवा का परीक्षा लिया गया था। वही दूसरा वर्ग जो है पुणे के एक डॉक्टर का है और उनके साथ 4 आवेदक और भी हैं जिन्होंने रिट दायर किया है। इनका कहना है कि ये परीक्षा में शामिल हुए थे, लेकिन चूंकि ये फ्रंट लाइन वर्कर के रूप में काम कर रहे थे, ऐसे में कोरोना मरीजों का इलाज कर रहे थे और ये सारा समय जो है इन इलाज में लगाएं और इनको इससे काफ़ी मेंटल और फिजिकल आघात पहुंचा है, हरासमेंट हुआ है, इनको जो आय का साधन था वो भी घटा और इस कारण वो परीक्षा में शामिल होने के बावजूद भी अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन नहीं कर पाए। जबकि अन्य जो छात्र थे उनके पास एक मौका था कि चलो इस साल अगर परीक्षा अच्छा नहीं गया तो और अटेम्प्ट है, लेकिन इनके पास अंतिम प्रयास था और परिस्थितियां विपरीत थी। इन्होंने फ्रंट लाइन वर्कर रूप में काम किया जिससे इनका इनको समय नहीं मिला तैयारी करने का, जो पढ़ाई का जो ज़रूरी मटेरियल होता है वो इन्हें समय पर नहीं मिल पाया, जिस कारण ये अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। और इसको लेकर जो है इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। आपको बता दें कि इसका प्रतिनिधित्व जो है अधिवक्ता आशुतोष घाडे ने किया है और इसमें यह कहा गया है कि आसपास में उन्होंने जो कुछ भी देखा उससे उनके मानसिक और शारीरिक आघात और दर्द से पीड़ित होने के दौरान उन्होंने एक अजीब सी स्थिति में परीक्षा दी। अध्ययन सामग्री की कमी, बुनियादी ढांचे और आय के नुकसान से भी उनका प्रयास बहुत ही खराब हो गया। उन्होंने कहा कि जबकि अधिकांश उम्मीदवारों के पास सिविल सेवा में एक और मौका था और वे 2020 को चूकने का जोखिम उठा सकते थे, अंतिम प्रयास करने वाले जिन्होंने देश की सेवा करने के लिए सेवाओं में शामिल होने का सपना देखा था, महामारी के दौरान अपने स्वास्थ्य को जोखिम में डालने के लिए मजबूर थे और 4 अक्टूबर को परीक्षा दें। उन्होंने अपने अंतिम अटेम्प्ट के अतिरिक्त एक और प्रयास की मांग की है ताकि उन्हें वर्ष 2021-22 के लिए सिविल सेवा परीक्षा में उपस्थित होने का मौका मिल सके। उम्मीदवारों ने इस बात पर प्रकाश डाला कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल 30 सितंबर को एक आदेश में सरकार को 2020 के अंतिम प्रयास करने का विचार करने के लिए कहा था, जिसमें 2021 में आ, उनको जो है डिबार्ड कर दिया, परीक्षा में शामिल नहीं किया जा रहा है। सरकार जो है नहीं तैयार हुई इन्हें अतिरिक्त मौका देने के लिए और इसके कारण इनकी याचिका जो है खारिज हो गई। लेकिन upsc और सिविल सेवा में जाने का सपना जो है ये कैंडिडेट यूं ही अपना जाया नहीं होना देना चाहते हैं और फिर से जो है इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपनी याचिका डाली है। दो दो अलग तरह की याचिका है। एक वैसे कैंडिडेट हैं जो कि परीक्षा में लॉकडाउन और कोरोना के कारण नहीं शामिल हो पाए थे, तो वैसे वे डॉक्टर हैं जो कि फ्रंट लाइन वर्कर रूप में काम कर रहे थे और काफ़ी उन्हें मानसिक और शारीरिक आघात पहुंचा था, जिसके कारण परीक्षा में अपना वो शत प्रतिशत नहीं दे पाए और इसके कारण उनका चयन नहीं हो पाया। और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगाई है कि उन्हें एक अतिरिक्त मौका और दिया जाए ताकि वो 2021 में होने वाले परीक्षा में परफॉर्मेंस दे सके और देश के प्रतिष्ठित सेवा में शामिल हो सके। आपको बताएं कि इस साल भी परीक्षा जो है upsc की वो 9 जून को होने वाली थी, जिसे कैंसिल कर दिया गया कोविड को देखते हुए, और 10 अक्टूबर को इस परीक्षा को लिया जाएगा। तो अब देखने वाली बात है कि 8 जुलाई को ये इस पर सुनाई सुनवाई होने वाली है और इसमें फैसला लिया जाएगा कि ये परीक्षा जो है इसमें 2020 वालों में जो कि अंतिम प्रयास जिनका था उन्हें शामिल होने का मौका मिलता है या नहीं मिलता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल NewsPR को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।